देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
जैसे जैसे चुनाव आगे निकल रहा है वैसे वैसे नरेंद्र मोदी जी की सियासी जमीन खिसक रही है। पहले, दूसरे, तीसरे चरण के बाद कैसे भी करके मोदी शाह को एक एक सीट के लिए बड़ी बड़ी डील करनी पड़ रही है और इसी चक्कर में केजरीवाल को 4 जून तक जेल में रखने की गंदी साजिश रची गई। केजरीवाल के लिए खतरे की घंटी बज रही है क्योंकि Arvind Kejriwal जेल से निकल ना सके, इसके लिए एक बड़ा सा जाल बिछाया गया है। क्योंकि अगर केजरीवाल जेल से बेल पर भी सही छूट जाते हैं तो मोदी की कुर्सी खतरे में आ जाएगा। दोस्तों, कल मैंने आपको बताया था कि इंडिया गठबंधन कुछ बड़ा प्लान कर रहा है और पोस्ट इलेक्शन को लेकर के कुछ ऐसे दल उनके करीब है, उनके नजदीक में है, जो उनके साथ संपर्क में है। ऐसे में केजरीवाल जब तक अंदर रहेंगे तब तक इंडिया गठबंधन पोस्ट इलेक्शन पर फैसला सही तरीके से ले नहीं पाएगा, क्योंकि इंडिया गठबंधन का एक बड़ा और दिग्गज चेहरा Arvind Kejriwal है, दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal है। इसीलिए इसीलिए ईडी एक अलग लेवल की प्लानिंग कर रही है ताकि केजरीवाल को बेल ना मिल सके और सुप्रीम कोर्ट भी कुछ ना कर पाए। ईडी ने ऐसा चार्जशीट तैयार किया है, ऐसा चार्जशीट तैयार करी जिसे देखकर पता चल रहा है कि केजरीवाल के साथ बहुत बड़ा कुछ करने की सरकार सोच रही है। ईडी के चार्जशीट ने साथ में यह भी साफ कर दिया कि 2024 चुनाव मोदी जी हार रहे हैं। यह चार्जशीट उस हार का ही डर है। दोस्तों, साथ ही साथ लॉ टुडे का ये जो रिपोर्ट है इसे भी देखिए। ED all set to file chargesheet against kingpin Arvind Kejriwal tomorrow. Probe agency ED all set to file a charge sheet against Delhi CM Arvind Kejriwal in Delhi excise policy case. ED to name Kejriwal as an accused in the case. Source confirmed that ED will name Kejriwal as the kingpin and the key conspirator of the alleged scam. यानी पूरी तरह से स्कैम का सरगना, स्कैम का सरगना Arvind Kejriwal को बताया जा रहा है, उन्हें किंगपिन कहा जा रहा है और साथ ही साथ दोस्तों उन्हें आ, क्या कहा गया है, उन्हें की कॉन्स्पिरेटर यानी कि इस पूरे स्कैम का, इस घोटाले का सरगना कहा गया है। उनके छत्र छाया में, उनके कहने पर, उनके मास्टर स्ट्रोक पर इस घोटाले को अंजाम दिया गया। ईडी सुप्रीम कोर्ट में ये चार्जशीट फाइल कर रही है। जरा सोचिए दोस्तों, सोचने की जरूरत है कि किस तरह से Arvind Kejriwal चुनाव के दौरान 25 मई को दिल्ली के लोकसभा में सीटों पर चुनाव है उससे पहले और 4 जून, खास करके 4 जून नतीजे आएंगे, उसके बाद ही पोस्ट पोल पर सारा फैसला इंडिया गठबंधन के तमाम वो दिग्गज लेंगे जिसमें Arvind Kejriwal भी शामिल होंगे। 4 जून से पहले Arvind Kejriwal जेल से रिहा ना हो सके, इसके चलते इस केस को एक अलग मोड़ दिया जा रहा है। लॉ टुडे के मुताबिक ईडी ने सुप्रीम कोर्ट के समक्ष अंतरिम जमानत पर Arvind Kejriwal की रिहाई का विरोध किया। ईडी ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि चुनाव के लिए प्रचार करने का अधिकार ना तो मौलिक अधिकार है और ना ही संवैधानिक अधिकार, और यहां तक कि कानूनी अधिकार भी नहीं। ईडी का कहना है कि किसी भी राजनीतिक नेता को चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत नहीं दी गई अब तक, भले ही वो चुनाव लड़ने वाला उम्मीदवार ही क्यों ना हो। ईडी का यह भी कहना है कि ये एक मिसाल कायम करेगा जो बेईमान राजनेताओं को अपराध करने और चुनाव की आड़ में जांच से बचने की अनुमति देगा। यानी ईडी ने सीधा सीधा सुप्रीम कोर्ट पर, सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर हमला बोल दिया है। और अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए भी करो या मरो की स्थिति है। चाहकर भी उनके सामने ऐसे एक मुद्दे को खड़ा कर दिया, शायद उसे सुप्रीम कोर्ट ओवरकम ना कर सके। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में कल ही सरकार को ये कबूलना पड़ा कि हाँ, राज्य में हम सीबीआई को जांच के लिए भेजते हैं और चुनाव से पहले, ये तो सच है। तो सोचिए दोस्तों, कोर्ट में खड़े होकर के सरकार मान रही है कि हम चुनावी फायदे के लिए जांच एजेंसियों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं होता। अब केजरीवाल को घेरने की इस तरह से प्लानिंग की गई और इस प्लानिंग में खुद दिल्ली के गवर्नर का भी शामिल होने का आरोप है और ये आरोप यकीन में बदल जाएगा इस रिपोर्ट को अगर आप देखते हैं तो। खबर को देखिए, दिल्ली एलजी की सिफारिश, केजरीवाल की एनआईए जांच हो। दिल्ली के मुख्यमंत्री पर सिख फॉर जस्टिस समेत खालिस्तानी संगठनों से 133 करोड़ रुपए लेने का आरोप है। दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने दिल्ली सीएम Arvind Kejriwal के खिलाफ एनआईए जांच की सिफारिश की है। उन्होंने कहा कि केजरीवाल ने बैन किए गए आतंकवादी संगठन सिख फॉर जस्टिस से पॉलिटिकल फंडिंग ली है। एलजी के पास वर्ल्ड हिंदू फेडरेशन के राष्ट्रीय महासचिव आशु मोंगिया की शिकायत आई थी, जिसमें कहा गया था कि Arvind Kejriwal की आम आदमी पार्टी ने 2014 से 2022 के बीच खालिस्तानी संगठन जो है उसमें से डेढ़ करोड़, लगभग 1.6 करोड़ डॉलर यानी 133 करोड़ रुपए लिए थे ताकि देवेंद्र पाल भुल्लर की रिहाई कराई जा सके। इस शिकायत के आधार पर एलजी ने यह सिफारिश की और एक कोई भी अगर किसी पर भी कुछ आरोप लगता है, बिल्कुल उसकी जांच होनी चाहिए, लेकिन इतने से एक शिकायत पर एलजी ने सिफारिश कर दी कि केजरीवाल पर एनआईए जांच हो। अगर सुप्रीम कोर्ट के कारण ईडी के हाथ से केजरीवाल छूट भी जाए तो एनआईए वाला उन्हें इस मामले में फंसा ले, क्या इसकी कोशिश की जा रही है? अब मैं आपको दिखाती हूं कि बीजेपी ने टेरर फंडिंग से जुड़े हुए लोगों से कितना करोड़ लिया है। बीजेपी टेरर फंडिंग के लिए आरोपी कंपनी से चुनावी चंदा लिया है। ये कंपनी आर के डेवलपर्स जो है, जो मुंबई स्थित कंपनी है, ये मुंबई हमले के आरोपी आतंकवादी के साथ जुड़ी हुई कंपनी, दोनों में खूब पैसों का लेन देन हुआ था और फिर वही कंपनी भाजपा को करोड़ों का फंडिंग करती है। चुनाव आयोग में बीजेपी की चुनाव के दौरान जो फाइलिंग हुई है उसमें यह पाया गया कि बॉम्ब विस्फोट और माफिया सरगना दाऊद इब्राहिम के करीबी सहयोगी ने सत्ताधारी पार्टी को 10 करोड़ का चंदा दिया। आर के डब्ल्यू डेवलपर्स लिमिटेड से 10 करोड़ का चंदा मिला, जो कहीं ना कहीं दाऊद इब्राहिम के साथ जुड़ा हुआ एक कंपनी है। उनके, उनके ऊपर जो है, इस कंपनी के ऊपर अभी भी जांच जारी है। टेरर फंडिंग में शामिल होने का आरोप इस कंपनी पर है और उससे बीजेपी ने चंदा लिया है, तब कुछ नहीं। लेकिन आज केजरीवाल के खिलाफ एनआईए जांच की मांग उठाई गई है, वो भी एलजी द्वारा। क्या एलजी साहब को अपनी पार्टी के गिरेबान में झांक कर नहीं देखना चाहिए? तो दोस्तों, इस पूरे विषय पर आपकी राय क्या है? आप अपनी राय कमेंट कर हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। क्या आपको भी लगता है कहीं केजरीवाल इस पूरे मामले को, इस पूरे के पूरे चुनाव को इंडिया गठबंधन पलटा ना दे? क्योंकि अभी जितने भी नतीजे आ रहे हैं उसमें तो इतना साफ है कि हवा जो है वो इंडिया गठबंधन की ओर है, पूरी तरह से पासा पलटता हुआ नजर आ रहा है। क्या उसी डर से Arvind Kejriwal को या तो एनआईए द्वारा फंसाया जा रहा है या ईडी जो चार्जशीट दाखिल करी है जिसमें उन्हें किंगपिन, उन्हें मास्टर्स कॉन्स्पिरेटर कहा जा रहा है, उन्हें इस पूरे स्कैम का मास्टरमाइंड कहा जा रहा है, क्या ये एक सोची समझी साजिश है? आप अपनी राय कमेंट कर हमारे साथ तो साझा करेंगे ही, साथ ही साथ देशनीति ऐसी खबरें पड़ताल के साथ, निष्पक्षता के साथ आप तक पहुंचा सके, इसके लिए हमें सहयोगिता दे, देशनीति को सपोर्ट करें और साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा अगर आपको सच में रिपोर्ट पसंद आता है तो। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।